आपका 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 अपका हार्दिक स्वागाता है देखे दो महिएने से लगातार दिन्मी में सीलिंग चल रहा है और काफी तदाद में दुकाने सील हुई है और सीलिंग का कारण पीछे जो है कही ना कही गौवर्मेंट की लापरवाही साप दिखाई देती है दब 2006-07 में दिल्ली मास्टर प्लान में अमेंडमेंट किया गया तो उस समय दिल्ली की 216 सडके नोटिफाई की गई उसके बाद कुछ सडके और नोटिफाई की गई नोटिफाई करने के बाद एक जिम्मेदारी दी गई कि जो नोटिफाई सडकों पर आते हैं उनको कनवर्जन चार्ज पे करना होगा Convergence Charge पिछले 11 साल से लगातार दिल्ली का दुकांदार पे कर रहा है वो दिल्ली की जो Municipal Corporation वाड़ी है वो उसको वसूल रही है प्रंतो उस Act में प्रावधान था कि जो भी पैसा कठा होगा उसका एक अलग एकाउंट खोला जाएगा जिस वाड़ से जितना पैसा आएगा उसी वाड़ में जो Commercial Activity हो रही है उनके लिए पार्किंग की वस्ता, पानी की वस्ता, बिजली की वस्ता, सीवर की वस्ता जो भी उनको Commercial Activities में असानी से उपलब्द कराई जाएगी और इसमें वहां की Trade Associations को भी Confidence में लिया जाएगा प्रंतो पिछले 11 साल से जितना पैसा सभी मार्किटों ने विशेश का नुवारी गांधी नगर की मार्किट ने जितने भी इस दिली के 64 वार्ड हैं सबसे ज़्यादा पैसा एकठा गांधी नगर से किया जाता है और उस पैसे का एक रुपया भी उस वार्ड में नहीं लगाया गया क्योंकि यहां पर बजट की समस्या इस दिली में रहती है उस फंड को डायवेट कर दिया गया और डायवेट करने के सब्सक्राइब बाद उन्होंने जो भी पैसा था उसके दूसरे मद में इस्तेमाल किया लेकिन उस वार्ड में कोई भी पार्किंग वस्ता नहीं दी इतनी बड़ी एशिया की सबसे बड़ी मार्किट और उसके लिए पार्किंग वस्ता ना होना एक जाम का बहुत बड़ा कारण है इसी तरीके से यहाँ पर की सीवर की समस्या बिजली की समस्या जो आम रहाशी है उसको एक कमर्शल एक्टिटी होने की कारण परिशानी आने लग गई अगर MCD ने जो पैसा हमसे वसूला उसी में खर्च किया होता तो आज यस्तिती नहीं बनती यही एक मुख्य कारण बढ़ा दूसरा जब सुप्रीम कोट ने पहले मौनेटरिंग कमेटी को भंग किया था तो उसमें उन्होंने कहा था कि जो आप दिल्ली मास्टर प्लान में आश्वासन दे रहे हैं कि हम ये कारे करेंगे जिससे आम आदमी को दिक्कत नहीं होगी आज बारा साल हो गए साथ के बाद और दूसरा मास्टर प्लान दोजार इकिस में आ जाना है इन बारा सालों में आपने दिल्ली की हालात सुधरने के बजाए और विगड़ गए और उस ने, उसी कारण यही बना कि मौनिटिंग कमिटी दबारा आई और इस समय क्या हो रहा है कि कुछ देखा वाला नहीं जारा है किसी ने कर्ज़न चार्ज पे ईकिया है किसी वालाइसनस है किसी ना किसी तरीके उसको गेर कर सील किया जा रहा है 400 दुकाने लाच्पत नगर अमर का लवनी में सील कर दी गई किनी को कोई नोटिस नी दिया कोई उनको मौका नी दिया आए उत्खील कर दिया 400 दुकाने अब जब सील करेंगे वहां का वैपारी के मन में रोश होगा वो सड़क पर आएगा उसको अधिकार है कि पर्टेस्ट करें कारण पूछे आप उसको पुलिस उसको बरवरता से लाठी चार्ज करेंगी वहां जो मैलाएं जिनके बुटीक हैं जिनके काम हैं उनको गसीट के मारा जाएगा दिल्ली क्या पूरा देश देख रहा है कि किस बरवरता के साथ पुलिस में उनके साथ अन्याय किया और उसके बाद लगातार जो भी सीलिंग पार्टी आती है कोई आदमी देखने को तयार नहीं है सीधे आते हैं और फुलिस के बल पर उसको सील करते हैं और चल देते हैं इससे दिल्य में बेरोजगारी बढ़ेगी जो सेलफ मीड मार्केट है जिसमें गावर्नमेंट का कोई योगदान नहीं है जब से देश अधाद हुआ है किसी भी सरकार ने दिली ने मार्किटों लीके के लिए कोई उपज़क्त स्थान नहीं दिया होलसेल मार्किट के लिए कोई जगा नहीं बनाई गुदामों के लिए कोई जगा नहीं बनाई टांस्पोर्ट के लिए कोई जगा नी बनाई कि ताके ये दुकाने रियाशी राकों में ना फुलके नीमत जो जगा हैं वहाँ पर खुले अगर सरकार ने कोई किसी किसी का जगा किसी को अपलब कराई हो तो बताए कि हमने इस मार्केट को ये जगा दी है आज दिल्ली की सबसी पुराने मार्केट है सदर बजार, चांदी चोंग, खारी भाली हम आज 25-30 सालों से सुन रहे हैं कि इनको शिफ्ट किया जाएगा, इनको दुबारा जगा दी जाएगी लेकिन आज तक किसी ने नहीं दी मैं तो ये सोचता हूँ कि अगर हमारे जो कारखानेदार है, अगर इनकी छोटी-छोटी फैक्टियां हम जुगियों में रगवा देते तो निसी दुरूप से 40 साल में हमें दस बार जगा मिल गई होती क्योंकि हमारे दिल्ली में जुगी वाले को सबसे आसान है कि जगा उसको मिले लेकिन कारखानेदार को, दुकंदार को, वैपारी को कोई भी रिसेटलमेंट के लिए या रिडूइलमेंट के लिए इन्होंने कोई भी हमारे लिए इस तरीके का प्रावदान नहीं रखा जिस कारण से आज दिल्ली की स्थिती बनी है मैं इसके लिए किंद्र सरकार को दिल्ली सरकार और नगा निगम तीनों को दोशी मानता हूँ कि इन्होंने कोई भी ऐसी प्लैनिंग नहीं की कि दिल्ली का धाचा साफ सुत्रा रहे दिल्ली का पॉलिशन साफ सुत्रा रहे दिल्ली में हर तरह की कि समस्या हो तो मेरा यही अनुरोध है सर अभी जो इस दिल्ली के मेंबर और पालियमेंट है महिश गिरी जी ने बयान दिया था उस बयान के बारे में बता है महिश गिरी जी ने ये कहा कि दिली में जो अवेद मार्किटे बनी हैं उनको कड़वी दवाई देने की जरूत है मेरा यही उनसे प्रात्ना है कि आप चार साल से तकरीबन पूरवी दिली के सांसद है आपने यहां की कितनी मार्किटों को जगा उपलब्द कराने का प्रयास किया कितनी फैक्टियों को रिलोकेट करने का प्रयास किया कितने यहां पर गुदावों की वस्ता उनाने का प्रयास किया क्या आपका प्रयास है कि दिली का जो वैपार है उसको नीवित करने के लिए आपका क्या प्रेहास, क्या कड़ी दवाई आपको भी नहीं दी जानी चाहिए अगले चुनाओ को जी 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 क्योंकि जब चुनाओ का वक्त आता है तो वो मंच के माध्दम से तरह तरह के लाली पॉप देते हैं कड़ी दवाई देने वाली बाग कर रहे हैं वही जिनको कड़ी दवाई दी जानी है उन्होंने ही आपको एक अच्छा फूल खिराया था और आपको बोड़ दिया था मेरा यही कहना है कि उनको पहले स्वेम आदम चिंदन करना चाहिए क्या हमारी सरकार ने दिल्ली के किसी वर्ग को भी किसी वर्ग को आज ऐसा कोई प्रोजेक्ट बनाया है कि माहा को उनको रोजगार दे सके आज रेडिमेट गार्मेंट उद्योग जो है हमारे यहाँ पर कम से कम बीस परसंट भागेदारी महिलाओं की है किसी भी कार खाने में आप चले जाएए आपको 10-15 मैलाएं काम करती मिलेंगी जो ज़रोग कर रही है बैचों का वालिंग पोशन कर रही है और इतना बड़ा रोजगार देने वाली एक इंडस्ट्री हमारे देश में जो एग्रिकर्चल इंडस्ट्री है उसके बाद टेक्से इंडस्ट्री का नंबर आता है जो सबसे ज़्यादा रोजगार देती है सब कुस्रेटों का मानना ये है कि जो आज वैपारी हैं ये राजनितिके चक्तरम फजगे हैं कि ये राजनितिके तहत इस तरह के काम हो रहा है जैकि आज हम लोग सबी राजनितिक पार्टियों के पास जाकर गुहार लगा रहे हैं हमें किसी भी राजनितिक दल्द में से ना कोई लेना देना है आज हम हमारे जो दिल्ली के मुख्य मंतरी है केजरिवाल जी उनके पास गए है उनकी पास समस्चा रखी है उन्होंने हमारी बास सुनी है हमें अश्वासन दिया कि हमारी जो डीडिये के मेंबर है एसके बग्गा जी और सोमनाद वारती जी वो आपकी बात को उठाएंगे उन्होंने उठाया है बात उठाई है उसके बाद प्रेस कॉंफरेंस में भी गांदी नगर का नाम लिया है संजे सिंग जो जब राजे सावा में चुम के आए उनका पहला वाशन आया तो उसमें भी गांदी नगर का नाम लिया गया उदर दूसरी तरह मरोव तिवाडी जी से हम मिलने कर गए थे उन्होंने हमारे लिए सामने ही डीडी के वाइस चेर्मेन को फोन करके समय लिया और कहा कि छोटा रोजगार है जो एक छोटी कलोनिया री सैटल्मेंट कलोनिया अनथराईस होई कलोनियों में लोग कर रहे है वो लोगों को बेरोजगार करना और उनको सड़क पे लाना ये उचित नहीं है और उन्सकों ने हमें अश्वासन दिया कि हम हर अलत में यहां की फैक्टियों को बचाएंगे यहां के दुखानों को बचाएंगे लेकि सार सक्ता में होते हुए भी वो डिड ये के चेर्मेन को पर्च Verm कर रहा है कि आप इस तरीके की कारवाई कीजियेगा सर जो एक सफ्ता में होने कि बावजुद अगर जो सफ्ता में सीधा कहेंगे भी इकreet काम नहीं होगा तो नहीं होगा तो नहीं होगा लेकिन उनकी कहीं करेंगे एक कहते हैं ना कि जुम्ला सरकार है। दोनों सद्रों में पास कराके उसको एक कानून का रूप देते हैं और आज सिलिक नहीं होती। लेकिन कहीं ना कहीं उनके द्वारा केंद्र सरकार द्वारा जो कदम उठाए जाने थे निश्चित रूप से वो नहीं उठाए गए। सर एक तरफ कहा जाता है कि सबका साथ सबका विकास और जहां विकास की बात है जहां लोगों को रोजगार मिला है छोटे चोटे पुझे लगा कर अपने छोटे मुड़ा रोज़ा चला रहे हैं उनको उजाने की कोशिस की जा रही है। अरुप सिपना की जा रहे है हैं अपने की चलता है अघिर में पड़िक को काम ही नजर आता है कि क्या विकास हुआ सब एक तरफ को आजाता है, माने प्रदान मंतरी जहरे मंचे कहता है, हम डिजिटल इंडिया बनाएंगे, और इस डिजिटल इंडिया कैसे बनेगा जब छुटे वेपारी हैं और वो अपने वेपार नहीं कर पा रहे हैं, और देश की बूरी हालत हो गया इस समय. लादी गई हम पर जो खुद बाद ही उसको चलाने में सफल नहीं हुए, आज जीस्टी में हम लोग सारा देश देख रहा है, कि कोई भी रेटरन फाइनल करने का भी परफार्मा फाइनल नहीं है, इवे बिल जिसने पीछे एक जुलाई से लागू गया था, पहले ही शाम तक सौट्वेर नहीं चल सका, यह सब चीजें देश की जनता देख रही है, कि इस सिरफ कहना और करने में बहुत अंतर है, इनको पुने विजार करना चाहिए, कि जो आप बोलते हैं, जो जो जनाए के घोशना करके आप सत्ता में आये थे, आपने उनको कितना पूरा किया, सिर जो भी वो करना चाहते हैं, और देश की जनता के सामने रखें, दिल्ली की जनता के सामने रखें, और उसके अनरूप वो भी चलें, और वैपारी भी चलें